तो आज हम रिपेयर करना सीखेंगे एक बजाज का 15 वाट का LED Bulb. तो ये पूरा डेड हो चुका है। तो इसको होल्डर पे लगा के देखता हूँ तो इसका वोल्ट लगभग 20 या 25 इतना दिखा रहा है। देख सकते हो कि देख सकते हो 20, 25, 22 इतना दिखा रहा है। तो इसका प्रॉब्लम अंदर से है, मतलब एलईडी तो सही है, इसका जो ड्राइवर सर्किट है वो ख़राब हो चुका है। इसलिए मैं सबसे पहले इसकी एलईडी पैनल को निकालूंगा और इसके अंदर जो ड्राइवर सर्किट है देख सकते हो ये वाली, तो इसे मैं बाहर निकालूंगा। तो इसे बाहर निकालने के लिए इसकी ऊपर सोल्डिंग करके दो वायर लगा हुआ है, इसे मैं आयरन से निकालूंगा। और मेरे पास अभी 25 वाट का आयरन है, तो इस दोनों पॉइंट को मैं आयरन से टच करके रखा हूँ। तो देख सकते हो पिघल चुका है। इसको थोड़ी देर लगा के रखना है और इसे थोड़ा सा हिलाना है। इसका रांगा जो है वो नीचे गिर जाएगा, देख सकते हो गिरने लगा है। तो अब ये बाहर निकल जाएगा। तो इसका रांगा पूरा साफ हो चुका है और अब इसको मैंने बाहर निकाल लिया हूँ। तो ये आसानी से निकल जाएगा। अब इसको देखते हैं। तो सबसे पहला बात के इसका जो प्रॉब्लम है, सबसे पहले ये बड़ा वाला कैपेसिटर है, इससे आता है, या ये फट जाए तो, तो ये अभी बिल्कुल सही है। तो इसके जगह ये छोटा वाला जो कैपेसिटर है ये वीक होने से ये प्रॉब्लम आता है, कम वोल्टेज या ओवर वोल्टेज वो ये कैपेसिटर के वीक होने से आता है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये थोड़ा सा हिला हुआ है, तो इसको मैं थोड़ा सा इसकी पिन जो बढ़ा हुआ था उसको दबा के मैं सोल्डरिंग कर दूंगा। तो मैंने यहाँ पे हल्का सा सोल्डरिंग कर दिया हूँ। तो ये कैपेसिटर अक्सर ख़राब हो जाता है, इसलिए मैं ये 50 वोल्ट 2.2 माइक्रोफैराड का एक कैपेसिटर ले रहा हूँ और इसे मैं उसी कैपेसिटर के पैरेलल में कनेक्ट कर दूंगा। देख सकते हो मैंने कैपेसिटर को उस कैपेसिटर के प्लस में और माइनस में एक साथ देख के कनेक्शन कर दिया हूँ। अब इसकी वायर में एलईडी को लगाता हूँ प्लस माइनस को देखते हुए। तो मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। अगर इससे भी ना हो तो उसके ऊपर जो कॉइल लगा हुआ है बड़ा वाला जो ट्रांसफार्मर की तरह दिखता है वो ख़राब हो चुका है या फिर टूट चुका है अंदर ही अंदर। तो अगर वो प्रॉब्लम निकले तो उसे बदल देना होगा, तो ये ठीक हो जाएगा। तो अब इसकी वायर को मैं सोल्डरिंग कर दिया हूँ। तो अब इसको सीरीज लाइन से चेक करता हूँ तो ये जलने लगा है, मतलब हमारा काम सफल हो चुका है। तो अगर लो वोल्टेज आए तो वो कैपेसिटर का ही प्रॉब्लम होता है अक्सर। तो अभी ठीक हो चुका है, इसलिए मैं यहाँ पे इसके कैपेसिटर को शॉर्ट कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे वोल्ट स्टोर हुआ रहता है। तो मैं यहाँ पे लगा दिया हूँ और जो पुराना वाला रांगा गिरा था इसके अंदर से वहीं पे मैं लगा दूंगा, मैं एक्स्ट्रा नहीं लगाऊंगा। तो अब ये सोल्डरिंग हो चुका है। अब इसके ऊपर मैं इस एलईडी प्लेट को लगा दूंगा और इसकी प्लस और माइनस को देखते हुए मैं यहाँ पे सोल्डरिंग कर दूंगा। तो जब तक सोल्डरिंग होता है तो आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हो पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को ऐसी और LED Bulb के रिपेयरिंग वीडियो देखने के लिए। तो अब सोल्डरिंग हो चुका है, इसके ऊपर का जो डिफ्यूज़र है उसको मैं लगा दूंगा और इसे चेक करता हूँ तो देख सकते हो मस्त पहले की तरह जल रहा है। तो इसी तरह से आप भी अपने पुराने LED Bulb को रिपेयर कर सकते हो आसानी।